डियर फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Open School 2021 अगस्त एग्जामिनेशन इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन को। और मैं आपको बता दूं, आपके ऑलरेडी जो दूसरे सब्जेक्ट्स हैं उनको अपलोड कर दिया गया है और बाकी सब्जेक्ट्स अपलोड किए जा रहे हैं। अगर आप कोई भी क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाना चाहते हैं, eight four six nine zero double two five six eight ये व्हाट्सएप नंबर है। इस पे आप क्वेश्चन पेपर को, जैसे जिस स्टूडेंट ने ये भेजा है क्वेश्चन पेपर, इसी तरह से आप इस क्वेश्चन पेपर को साफ फ़ोटो खींच करके या पीडीएफ के रूप में आप हमें इस क्वेश्चन पेपर को सेंड करेंगे। आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, आर्ट्स कॉमर्स साइंस से, तो आपका सॉल्यूशन जो है कंप्लीट आपको दे दिया जाएगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर एक पैसेज दिया गया है। इस पैसेज में एक एलिफेंट के बारे में बताया गया है कि वो एलिफेंट कैसे रहता है, वो अपनी माँ की कितनी केयर करता है और उसके बारे में जो भी उसने अपने छोटे से पैसेज में जो जो चीज़ें देखी हैं वो चीज़ें उसने बताई हैं और उसी के आधार पे हम क्वेश्चंस के आंसर देंगे। तो इस पैसेज को आप एक बार कंप्लीट पढ़ लेना। जिस स्टूडेंट ने ये एग्ज़ाम दे दिया है उसको ये पैसेज ऑलरेडी पता होगा, तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं है इसको देखने की। लेकिन जो स्टूडेंट्स इस एग्ज़ाम को नहीं दे पाए हैं वो देख सकते हैं कि ये पैसेज कैसा आया था। इसी टाइप के कोई भी पैसेज उठ सकते हैं, कहीं से भी पैसेज आ सकता है, पैसेज की कमी नहीं है। काफ़ी पैसेजेस हैं जिनका हम अ, मतलब अंदाज़ा नहीं लगा सकते कौन सा पैसेज आ सकता है। तो यहाँ पे पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करें ए पार्ट से। तो where did the herd elephant live, तो अभी अभी आपने देखा होगा पैसेज के स्टार्टिंग में ही लिखा है जो कि यहाँ पर herd elephant live in the bottom, at the bottom of the majestic Himalaya, यहाँ पे लिखा हुआ। इस तरह से सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको पैसेज में मिलेंगे। तो पहले पैसेज से स्टार्ट करते हैं। तो पहले क्वेश्चन में इसका जो आंसर हो जाएगा at the bottom of the Himalayas, second option correct हो जाएगा। इसका बी क्वेश्चन जो है, the leader elephant love dash very much, तो लीडर एलिफेंट अपनी माता को बहुत प्यार करता है, his mother answer आ जाएगा, जो कि आपने करेक्ट किया होगा। सी क्वेश्चन जो है इसमें पूछा गया the elephant went to dash mountain, तो एलिमेंट जो है माउंट कैंडोराना माउंटेन चला गया था, इस पूरे पैसेज में आपको मिल जाएगा। उसके बाद में डी जो क्वेश्चन है, one day the elephant saw a dash, तो उस दिन, एक दिन एलिफेंट ने जो है एक फॉरेस्टर को देखा था जो कि अपना रास्ता भूल गया था बनारस का। उसके बाद में ई पार्ट में है the above person was help by the elephant to go to the Banaras, जैसे कि अभी भी मैंने बता दिया वो बनारस का रास्ता भूल गया था। आप पैसेज पढ़ोगे तो सब कुछ समझ में आ जाएगा। इसके बाद में एफ पार्ट में पूछा गया give the noun form of lost, तो नाउन फॉर्म जो लॉस्ट का होता है वो लॉस होता है। और give the adjective form of safety, तो सेफ्टी का सेफ होता है एडजेक्टिव। और give the adverb form of deep, deep का डीप ही होता है एडवर्ब फॉर्म। इसके बाद में आई नंबर और जे नंबर के क्वेश्चंस के आंसर्स मैं आपको नीचे बताने वाला हूँ, जिसमें कि आपका आई नंबर जो क्वेश्चन है what kind of animal was the white elephant, तो इस पैसेज में आप देखेंगे तो वाइट एलिफेंट के बारे में बताया गया है। The white elephant was extremely kind hearted soul and he greatly love his mother who had grown blind and feeble and could not look after herself. ठीक है, यहाँ तक अगर आप लिख देते हैं तो आपका आंसर करेक्ट माना जाएगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो इसको आगे भी लिख सकते हैं। The white elephant always would go deep into the forest in search of food. He would look for the best of the fruits to send to his mother. वो अपनी माता के लिए फ्रूट लेने के लिए जंगल के अंदर तक जाता था और बेस्ट से बेस्ट फूड जो है वो लाता था लाने के लिए। उसके बाद में जे पार्ट है, वाई, यहाँ पे क्वेश्चन जो पूछा गया, why the food sent by the elephant did not reach to his mother. तो वहाँ पर जो फूड जो जाता था वो दूसरे लोगों जो ग्रुप में थे एलिफेंट के, वो दूसरे लोग खा जाते थे। देखिए, the food sent to his mother through other elephants of the herd not received his mother because other members of the herd would always eat them up for themselves. वो अपने स्वयं के लिए जो दूसरे हाथी थे वो खा जाते थे। इसके बाद आते हैं सेकंड पैसेज में। ये पैसेज जो दिया गया है आपका, for children to there is no greater instrument of education than the conservation conser conserve conservations they hear at home. यानी कि यहाँ पर बताया गया कि होम पर जो एजुकेशन वो बच्चे प्राप्त कर सकते हैं उससे बेहतर एजुकेशन और भी नहीं है अगर हम माने तो एक तरह से। तो इस तरह की ये पैसेज दी गई है और इसके बारे में आपको जो है शॉर्ट नोट्स और पैराग्राफ बनाने हैं। तो इसमें पहला जो क्वेश्चन है, रीड the above passage, यहाँ पे देख सकते हैं read the above passage carefully and make notes. तो अपने मर्जी से आपको नोट्स बनाने होते हैं, किसी का नोट्स मैच नहीं होता क्योंकि आपको अपने अपने थिंकिंग के हिसाब से बनाने होते हैं। तो आप इसका बना सकते हैं, आपने जैसे ही बनाया होगा सही बनाया होगा। और बी पार्ट है आपका जिसमें बोला है supply a suitable title and write the summary of the passage. तो इसका सूटेबल टाइटल अगर किसी ने लिखा है तो इसका सही टाइटल जो होगा होम एजुकेशन होगा और इसका समरी जो है छोटा सा हम लिख सकते हैं तीन से चार लाइनों में। तो this home education is a means for children to read. Parents should give good education to their children so that their character building can be done well, so that their desire to think and understand and reason can be generated, so that the future of the children is bright. ठीक है, इस तरह से आप इस पैसेज में से काट करके छोटा सा हिस्सा अपने हिसाब से बना सकते हैं समरी में। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है, राइट एन एसे और on any of the following. तो यहाँ पे आपको बहुत सारे दिए हुए थे, importance of newspaper, science in daily life जो कि हमेशा हर साल आता रहता है, importance of games and sports, the festival you like most, any great leader. ये सारे जो टॉपिक्स हैं ये लगभग लगभग हर साल में एक ना एक कोई ना कोई हर पेपर में आता रहता है। तो आपने अगर ये पाँच छः टॉपिक तैयार किए थे तो आपने ज़रूर कर दिया होगा। मैंने यहाँ पे चौथे नंबर टॉपिक को किया है the festival you like most में। तो यहाँ पर ये जो थर्ड का आंसर आप देख सकते हैं, इस तरह से लिखा गया, all over the world it is a magical time for children because of lights. क्योंकि आप जानते हैं कि आने वाली है दिवाली, तो इसके ऊपर हमने ये जो पैसेज बिठाया है आप देख सकते हैं इसको और आराम से इसको याद भी कर सकते हैं सिंपल लैंग्वेज में और बेस्ट तरीके से लिखा गया है ताकि एग्जामिनर आपके एक भी नंबर ना काट पाए। तो इसको मैं पढ़ने में आपका टाइम और मेरा टाइम दोनों का वेस्ट नहीं करूँगा। आपके सामने स्क्रीन पे वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ सकते हैं। इसमें जो चीज़ें दिवाली के लिए इम्पोर्टेंट है वही चीज़ें लिखनी है। जब भी आप कोई पैसेज लिखते हैं तो उसको हमेशा लिखते समय ध्यान रखें कि उसमें कीवर्ड जो यानी कि उसका पूरे पैसेज का सार है वो बहुत ही सिंपल और आ, क्या कहते हैं अट्रैक्टिव होना चाहिए, नहीं तो आपको एग्जामिनर नंबर नहीं देगा, चाहे आप पैसेज या ऐसे क्यों कितना बड़ा भी लिख लें। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। तो यहाँ तक आप पैसेज को कंप्लीट करेंगे, ये रहा कंप्लीशन। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। तो क्वेश्चन नंबर फोर में जो है write a letter to the post master of your area complaining against the postman of your area, और ऑप्शन में है write a letter to your friend congratulating him on his grand success. तो कोई भी एक लिख सकते थे। मैंने पहला वाला पोस्ट मास्टर का मास्टर का कर दिया। एड्रेस आपकी मर्जी है, आप कुछ भी डालें। ग्रीन पार्क की जगह आप येलो पार्क डालें, न्यू दिल्ली की जगह आप रांची डालें या एमपी डालें या भोपाल डालें, कोई दिक्कत नहीं है। डेट आप मैंने आज की डाल दी है इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस, और फिर यहाँ पे डालेंगे हम टू the post master, और जो आपने ऊपर एड्रेस दिया है वही एड्रेस डाल देंगे यहाँ पर, ग्रीन पार्क पोस्ट ऑफिस। यहाँ पे आप डाल सकते हैं कुछ भी और एड्रेस, और जहाँ पे आपने यहाँ पे न्यू दिल्ली लिखा है तो न्यू दिल्ली डालेंगे। उसके बाद डालेंगे dear sir, I am sorry to complain against the new post master या postman of your locality. He throws letter parcels etcetera here and there in a wild manner. He is also very careless, he is not punctual. I have talked personally to him about the matter but in vain. वो भी बेकार गया। और many a time I have received my letters from my neighbours, kindly take action against him. Yours faithfully Sanjay. या आप जो भी नाम दिया जाता है, अगर लेटर के लिए क्वेश्चन में नाम है तो वो लिखेंगे, अगर नहीं तो अपने दोस्त का अपना कोई का भी नाम लिख सकते हैं। इसके बाद आते हैं पांचवें क्वेश्चन पे, edit the following passage for mistake in spelling, punctuate and punctuation and grammar. तो इसको आपको क्या है, जो ये पैसेज दिया गया है इसको आपको केवल पंक्चुएट करना है। Undoubtedly women at ancient India enjoyed a much higher status than their descendants in the 18th and 19th centuries. From the earliest day there had been many notable women in India, po- India poets, scholars or capable administrators and leaders of religi- religious movement. तो ये जो पैसेज दिया गया है इसमें आपके कुछ कुछ मिस्टेक्स हैं जिनको आपको फाइंड आउट करना है और उसके बाद में इसको लिखना है। तो मैंने ये अपने लिए छोड़ दिया इसको।
ताकि आप लोग जैसा भी करते होंगे ठीक किया होगा आपने, क्योंकि इसमें ज़्यादा स्पेलिंग और पंक्चुएशन की जो है मिस्टेक्स आपको नहीं मिलेंगी, लेकिन जो है उनको आपको कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर आपको ये ए ऑप्शन मैंने छोड़ा है, आप लोग कर सकते हैं इसको पंक्चुएट। यहाँ पे बी ऑप्शन पे आ जाते हैं। बी ऑप्शन में fill in the blanks with suitable words given in the brackets, तो यहाँ पे आ जाएगा ए कॉपर इज़ ए, यहाँ पे तीन ऑप्शन है, इसमें से ए ऑप्शन आएगा। बहुत लोगों ने एन भरा होगा तो वो गलत हो जाएगा। A copper is a useful metal होगा इसका राइट आंसर। और there are dash precious books in library, तो सम आएगा इसमें राइट आंसर। इसके बाद में dash knowledge is very dangerous, तो लिटिल नॉलेज यानी कि कम नॉलेज जो होता है, कम ज्ञान डेंजरस होता है। <clears throat> इसके बाद में आते हैं my grandfather is hard dash hearing, तो हार्ड ऑफ हियरिंग, ठीक है, यानी कि उनको कम सुनाई देता है। उसके बाद में जो पांचवा है English is dash in many countries, तो English is spoken in many countries, English बहुत कंट्रीज़ में बोला जाता है, तो ये इसका आंसर होगा। इसके बाद में सी पार्ट जो है यहाँ पर, यहाँ पर देखेंगे who told you this, change passive passive voice जो है, तो यहाँ पे बाई हुम, यानी कि ये तुमको किसने बताया, तो हम बोलेंगे ये तुमको किसके द्वारा बताया गया, तो by whom was this told to you. उसके बाद में दूसरा जो है इसमें दे गॉट एनफ मनी, तो यहाँ पे जो हो जाएगा they got enough money and live comfortably, इसको हमें कंबाइन करना था एंड से, ठीक है, तो एंड लगाएंगे तो हम वर्ड में थोड़ा सा अपनी तरफ से एडजस्टमेंट कर भी सकते हैं। इसके बाद में थर्ड क्वेश्चन का जो पार्ट है, his friend not was not allowed to see him, तो इसका दूसरा पार्ट भी है जिसको नाइदर और नोर से जोड़ना है, his brother was not allowed to see him, तो neither his friend nor his brother allowed to see him, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चौथे का ए पार्ट जो है इसमें क्या बोला गया है, the man lives next door to ours, और बी है you saw the man, यानी कि आपको इसको कंबाइन करना है सेंटेंस यूजिंग रिलेटिव क्लॉज, तो इसमें हो जाएगा you saw the man who lives next door to yours, ठीक है, ये इसका सही आंसर होना था। He is so weak that he can not walk, तो यहाँ पर जो है आपको टू लगाना था, तो यहाँ पे आ जाएगा he is too weak to walk. ये जिसने भी किया है उसके तो ग्रामर के पाँच नंबर यहाँ पे पक्के होने हैं, कोई भी पाँच करने थे, मैंने सारे किए हैं, तो आपने जो किया हो उसको मैच कर लेना। इसके बाद में he ran so fast that he could catch the bus, तो इसको सिंपल टेंस में करना है, तो he run so fast to catch the bus. उसके बाद में आ जाता है सातवां क्वेश्चन, Rose is the most beautiful flower, तो इसमें से मोस्ट हटा देंगे क्योंकि ये पॉजिटिव डिग्री में मोस्ट नहीं आता है, तो rose is the beautiful flower is the correct answer. इसके बाद आते हैं छठे क्वेश्चन पे, रीड करना एक्सट्रैक्ट को और आपको आंसर्स देने हैं। इसमें जो है आपका बालदेव वाला है जो आपने पढ़ रखा है, तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है how was, how, how old was Tembu, तो यहाँ पर आप देखोगे स्टार्टिंग में ही लिखा है ट्वेल्व ईयर्स ओल्ड, ठीक है। Where did Tembu's mother and sister live, तो आप देखोगे इसमें तो आपको पूरा का पूरा जब पैसेज पढ़ लोगे तभी आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पर देखोगे आप स्मॉल ट्रिबल विलेज, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा स्मॉल ट्रिबल विलेज। और इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है where was the small tribal village located, on the outskirt of the forest, ठीक है, on the outskirt of the forest, यहाँ पे आगे भी इसको कंप्लीट किया गया है। और इसके बाद में नेक्स्ट है how far was the small tribal village from the station, तो three miles from the station, ये भी इसमें आपको मिल जाएगा देखने को। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है why did Baldev consider himself lucky, उसने अपने आप को लकी क्यों समझा, तो ball, Baldev considered himself lucky to have got the job of Khalasi at this small wayside single stop. ये इसका आंसर हो गया जो कि हमने इस पैसेज में देखा। इसके बाद आते हैं बी पार्ट में, तो यहाँ पर एक पोएम दी गई है आपके बुक की, उसको रीड करना है। उसके बाद में दिए गए क्वेश्चंस के आंसर्स जो हैं यहाँ पे आपको पुटअप करने हैं। तो इस पोएम के आंसर्स देखते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया था which house is referred to here, तो the house is referring to here is poet's grandmother's house, ठीक है। Therefore the house represent the source of love and happiness. केवल अगर आप पहली लाइन भी लिख देते हो तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो जाता है। सेकंड क्वेश्चन है where is the house now, तो पहली लाइन में आप देखोगे the house is now far away. उसके बाद में सेकंड थर्ड क्वेश्चन है नेम द पोएम, तो द पोएम इज, ये पोएम जो है इसका नाम था माई ग्रैंड मदर्स हाउस, आपके बुक में है ये, अ, शायद फोर्थ या फिफ्थ चैप्टर है। उसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अ, fourth number, what happened to the house after the woman's death, तो after woman's death the house withdraws into silence, यानी कि वो पूरा का पूरा सन्नाटे में बदल गया। और snakes move among the books, they, uh, the eyes of window turn blind, खिड़कियाँ बंद कर दी गई। और the air freezes, darkness pervades and, uh, pervades everywhere, हर जगह पे जो है अंधेरा अंधेरा हो गया। इस तरह से आप जानते ही हैं जब कोई नहीं रहेगा घर में तो इस तरह का हो जाता है। इसके बाद आते हैं सातवां क्वेश्चन जो है इसमें answer any five of the following. तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है what kind of relationship did Madan and Jagdish Babu have, तो मदन और जगदीश बाबू के रिलेशंस जो थे बड़े भाई की तरह उसको मानता था, उसके अंदर उसको उसी की परछाई दिखती थी। और इसी के अलावा जो है उसका फैमिली जो टच अटैचमेंट था वो as a like a big brother था। तो इस तरह का हम, हमने इस आंसर को लिखा है, आप इसको पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बी पार्ट है what kind of letter did the father write to his son. तो in the story the father writes a letter to his son about how his son disappointed him by slipping from the first rank position to the second rank, यानी कि फर्स्ट रैंक से सेकंड रैंक पे आ गया, तो वो चीज़ जो है वो अपने फादर उसको बताना चाहते थे। सी ऑप्शन में है which gas is responsible for the green house effect, तो सभी को पता है C O two gas is the responsible for the green house effect is known as also carbon dioxide. And D part is the why was Mister Solly happy that doctor Benson got back his watch. उसने uh, उस डॉक्टर बेंसन को उसका घड़ी मिलने की खुशी उसको क्यों थी डॉक्टर को, तो उसकी खुशी इसलिए थी अगर वो घड़ी मिल गई तो वो अपने बच्चों के जो है एग्जैक्ट टाइम को वो जान पाएँगे कि उसका बे-, बेबी कब बॉर्न हुआ है। अगर वो घड़ी नहीं मिलती तो ऐसा वो नहीं जान पाते। इसके बाद में ई पार्ट जो है what is the truth, truth Aradhana wanted to find out, तो Aradhana wanted to find out whether she was adopted और नॉट, वो गोद ली गई है या नहीं। She discovered that in spite of being adopted child she was loved and cared for by her family. ठीक है, इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा गया आपसे what did Ved's mother think had caused her son's blindness. तो उसकी मदर क्या सोचती थी कि जो उसके आँखों का रोशनी जो गई है वो किस वजह से गई होगी, तो something in the past of the of for her tragedy. ये इसका आंसर हो जाएगा something in the past of her tragedy. उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आठवां क्वेश्चन है what was the intruder's first question to Gerard और why do you think he wanted to answer the question. तो आपको पता ही है इंट्रूडर ने उससे पूछा था कि तुम अकेले रहते हो कि नहीं रहते हो, और ये जानना उसके लिए बेहद ज़रूरी था। Why do you think wanted to answer, और वो क्यों चाहता था कि इसका उत्तर मिले उसको, क्योंकि वो अगर वो अकेले रहता था तो वो उसके साथ में चला जाता, उसके साथ में रहता। ये जो हमने सब स्टोरी पढ़ी थी तो इसमें समझ में आता है। इसके बाद नाइन्थ जो क्वेश्चन है answer the following questions any four. तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है who did the scorpion sting, तो स्कॉर्पियन स्टिंग टू मदर, ठीक है, मदर इसका राइट आंसर है। एक वर्ड में भी आप देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, जिसका राइट आंसर जो है वो तो है ही। बी ऑप्शन है why have the woods been described as yellow, तो in the poem the road has not taken the poet refers the wood as yellow wood because it was the time of fall यानी autumn, so all the leaves have turn yellow and yellowish orange. उसके बाद में सी पार्ट जो है इसमें पूछा गया है what is meant by where knowledge is free, तो यहाँ पर जो है where knowledge is free The poet means to say that in a truly independent and free country of knowledge should be open for to all. ठीक है, ये समझाने की कोशिश कर रहा है। Everyone should have free access to knowledge, it should not be restricted to some portion of society based on their class. ये किसी के क्लास यानी जाति धर्म के हिसाब से नहीं है, कुछ विशेष लोगों के लिए नहीं है, कुछ विशेष जेंडर के लिए नहीं है, इसका कोई बैरियर नहीं है। ठीक है, डी पार्ट है what does the poet mean by word care in the poem Leisure. In the poem Leisure the poet mean by the care is to look at the beauties of nature and enjoy them. ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, what happened after grandmother's died. तो in the poem grandmother's house by Kamala Das, the house withdrew in silence. जो हमने ऊपर देखा था क्वेश्चन का आंसर वही है same. After grandmother died the house became infested with snakes that move among the books. इसका ये आंसर हो जाएगा। सॉरी, इसके बाद में अगेन सॉरी ईपीएस में आ जाते हैं हम। तो ईपीएस साइंस में सबसे पहला क्वेश्चन, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन और इजी क्वेश्चन था। यहाँ से आपके जो क्वेश्चन है सारे इजी हैं। तो बिल्कुल देखो पेपर तो वैसे ही आपका इजी था, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन और भी इजी है क्योंकि यहाँ पे जो चीज़ें मैचिंग के लिए दी गई है ना, ये बहुत ही ईजी है। इसमें सोलर ड्रायर जो है वो क्या होता है, it is a appliances work by solar energy and use for drying the grains etcetera. ठीक है, उसके बाद में ए पोलरॉइड कैमरा जो है use uses a special type of film, ये इसका आंसर हो जाएगा। तीसरा है डेफिशिएंसी ऑफ बी वन, हमेशा बेरी बेरी रोग होता है, ये साइंस में आपने टेंथ में भी पढ़ा होगा। डी पार्ट है a steep slope, a steep slope जो है poses difficulty in planting the vegetable and carrying them. ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। उसके बाद में आते हैं फिफ्थ वाला, in a force dryer air heated in a solar air heater is force into the drying chamber with a blower. ठीक है, ब्लोअर क्या होता है, जो आप देखते हैं हेयर ड्रायर जब यूज़ करते हैं, आपने देखा होगा ज़्यादातर लेडीज़ यूज़ करती हैं, बाल बड़े होते हैं उनको सुखाने के लिए, तो उस टाइप का एक ब्लोअर होता है जो हवा फेंकता है गर्म। अच्छा, क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, व्हाट इज़ माल न्यूट्रिशन। तो सभी को पता है कुपोषण क्या होता है। तो कुपोषण जो है विटामिन की कमियों से या न्यूट्रिशन नहीं मिलने से होता है। तो malnutrition is a serious condition, आप सिंपल लिख सकते हैं, it is a simple serious condition that happens when your diet does not contain right amount of nutrients nutrients. ठीक है, और इसके बाद में बी पार्ट है व्हाट इज़ गार्डनिंग. तो गार्डनिंग को भी आप डिस्क्राइब कर सकते हैं। Gardening is the growing of plants such as flowers, shrubs and trees as a hobby और recreation. Some people also grow vegetables and fruits in their garden. ठीक है, it is also known as gardening, आप लिख सकते हैं आगे। और सी पार्ट है what according to modern thinking are the main rules of health. तो health is a state of complete physical, mental and social wellbeing and not merely an absence of disease of infirmity. ये इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद आते हैं डी पार्ट में, how can the threat of energy crisis be solve. ये कैसे ख़त्म हो सकता है कि एनर्जी की जो असुविधा है, तो the best possible solution is to reduce the world's dependence on the non renewable non renewable resources, यानी कि जो अनवीनीकरण संसाधन है उसके ऊपर डिपेंडेंसी ख़त्म करनी होगी। To improve overall our conservation efforts, यानी कि चारों तरफ बचाने के लिए, इन सभी चीज़ों को बचाने के एफर्ट्स लगाने हुए। Much of the industrial age was created using fossil fuel, but there is also known technology that uses other types of renewable energies such as steam, solar and wind. तो इस टाइप के एनर्जीज, इस टाइप के एफर्ट्स से हम जो है क्राइसिस को बचा सकते हैं। अगर आप वो और नहीं पार्ट करना चाहते तो दसवें क्वेश्चन को ये कर सकते थे, ये भी अच्छा क्वेश्चन था। What are the duties of receptionist, आपका चैप्टर में ये सब कुछ लिखा है कि क्या क्या ड्यूटीज़ होती हैं। तो इसका पहला है welcome the guest visitor and offer them help. दूसरा है answer telephone telephone calls effectively. तीसरा है अटेंड द रूटीन इंक्वायरीज. और चौथा है take down message left by visitors and callers and pass them on the right persons as soon as possible. और नेक्स्ट है note down the messages, make bookings, reservations, cancellations and plan schedules. तो इस तरह से आप पूरे के पूरे रिसेप्शनिस्ट के कार्य लिख सकते हैं। ये सारे कार्य उनके होते हैं, आप भी जानते हैं। आप जाते हैं इंक्वायरी करने किसी भी रिसेप्शनिस्ट से, वो उसी तरह से आपके बिहेव करते हैं। और यहाँ पर help the guest visitors with any queries और प्रॉब्लम्स दे मे अराइज। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट बी पार्ट में। इसमें बी पार्ट में write down some of the way in which you can prepare yourself for interview. ये भी आपके बुक में जो इंटरव्यू वाला आपका पार्ट है उसमें से दिया गया है। तो इसमें से आप सबसे पहले क्या है कि आप अपने इंटरव्यू के लिए क्या करेंगे, तो स्टडिंग द कंपनी, कंपनी को हम स्टडी करेंगे। और इस कंपनी में क्या स्टडी करेंगे तो यहाँ पे मैंने लिखा है, आप इसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद में स्टडी योर सेल्फ, तो अपने अपने बारे में भी हम समझेंगे कि जो हमारे से किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इंटरव्यू में, वो चीज़ हम इसमें बताएंगे। इसके बाद में इसका नेक्स्ट बताएंगे प्लान योर अपीयरेंस, यानी कि आप वहाँ पे कैसे दिखोगे, इसका भी आपको प्लान करना होगा। और उसके बाद में नेक्स्ट जो है आप प्लान योर टाइम, तो आपका टाइम को भी अरेंज करना होगा कि आपको वहाँ पर कैसे समय अनुसार पहुँचना होगा। ये सब चीज़ें हमें जो है इंटरव्यू से पहले प्लान करना होगा।
इसका ग्यारहवा जो क्वेश्चन है, write down request for which the following are possible answers, यानी यहाँ पे जो ये आंसर दिए गए हैं इसके क्वेश्चंस क्या हो सकते हैं, पॉसिबल रिक्वेस्ट क्या हो सकती है वो बताने। तो रिक्वेस्ट मैंने यहाँ लिखी है, can I talk to mister Sharma, यहाँ पे आगे सब जगह प्लीज़ लगा देना जहाँ जहाँ है, तो आप लगाना चाहो तो, नहीं लगाओगे तो भी चलेगा। Can I talk to mister Sharma please, तो यहाँ पर आंसर जो आया I am sorry mister Sharma is not here right now. इसका दूसरा पार्ट में है, मैंने जो क्वेश्चन बनाया है इसका possible, is the checkout time is noon, तो yes the checkout time is noon, ठीक है। उसके बाद में आते हैं will you please, will you please send a glass of milk, please लगा दिया तो रिक्वेस्ट हो गई, अगर आप चाहे तो डायरेक्ट भी लिख सकते हैं तो भी चाहिए हो जाएगा। तो यहाँ पे will you send a glass of milk, तो yes I will send in the waiter with a glass of milk, ठीक है मैं वेटर के साथ में एक ग्लास मिल्क भेजता हूँ या भेजती हूँ। उसके बाद में if you don't afraid will you send the cash by mail, ये क्वेश्चन पूछा गया है, आंसर क्या है, I am afraid but you will have to send someone to collect the refund, we no we do not send cash by mail. तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि मैं डरा हुआ हूँ, you have to send someone, तुम किसी को भेजो कैश लेने के लिए रिफंड का, हम जो है पोस्ट से नहीं भेजते हैं। इसके बाद में लास्ट जो है will you send the sweeper to get my bathroom cleaned, तो yes I will send the sweeper to get your bathroom cleaned, ठीक है। क्या तुम चपरासी को भेजोगे मेरे बाथरूम को साफ़ करने के लिए, तो यहाँ पर उसी का हमने जो है आंसर ये रहा, क्वेश्चन हमने ये बनाया है। तो will you please भी लिख सकते हो और will you send simple भी लिख सकते हो। तो जहाँ आपको लगे प्लीज़ लगा सकते हो, ज़रूरत नहीं है तो प्लीज़ नहीं लगाओगे। नीले कलर में हमें आंसर देने थे और ब्लैक कलर में उन क्वेश्चन, नीले कलर में हमें क्वेश्चन बनाने थे और ब्लैक कलर में उनके आंसर्स दिए गए हैं। तो ये था आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर। होप कि आप लोगों को इस क्वेश्चन पेपर से आप संतुष्टि हुई होगी। Have a good day, have a nice day.